हाँ जी भाई, अब बात करेंगे Objectives of management की। तो पहले तो यही देख लेते हैं कि ऑब्जेक्टिव्स का मतलब क्या है। देखो जी, ऑब्जेक्टिव का मतलब है, सिंपल शब्दों में बोलूं, कोई उद्देश्य, ठीक है। और कोई भी अगर उद्देश्य आपने एक सेट कर दिया है कि भाई काम करना है, तो वो काम कैसे करना है वो तो हमने प्रोसेस में बता दिया। लेकिन सिर्फ अगर मैं ऑर्गेनाइजेशन में जाऊं और ऑर्गेनाइजेशन में जाकर के ऑर्गेनाइजेशन का ही काम करता रहूं, अपने बारे में ना सोचूं, तो तब भी मेरे लिए वो ऑर्गेनाइजेशन अच्छी नहीं है। या तो मैं उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ना सोचूं तो मैं अच्छा नहीं हूं, वो ऑर्गेनाइजेशन मेरे बारे में नहीं सोचे तो वो ऑर्गेनाइजेशन अच्छी नहीं है, और हम सब मिलके सोसाइटी के बारे में नहीं सोचे तो फिर हम अच्छे नहीं हैं, ठीक है जी। तो कोई भी अगर ऑब्जेक्टिव है तो सब लोगों को मिलकर पूरा करना है। तो ऑब्जेक्टिव्स को management ने तीन ऑब्जेक्टिव्स में बांट दिया, किसी एक के लिए नहीं, ना सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन का, ना सिर्फ इंडिविजुअल का, ना सिर्फ सोसाइटी का। तो तीनों लोगों को, मतलब तीनों चीजों के ऑब्जेक्टिव्स हमने अलग-अलग कर दिए। पहला ऑब्जेक्टिव होता है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते हैं, सबसे पहला उसके लिए हमें काम करना है। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव होते क्या हैं? देखिए भाई, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन क्यों चाहेगी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनती है? पैसा कमाने के लिए, ठीक है। पैसा नहीं कमाती है तो एनजीओ होती है, लेकिन उसको अपने एम्प्लॉयज को सैलरी तो देनी है। तो जो पहला उद्देश्य है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में, उसके अंदर एक बात कही गई है, organisational objectives are the main objectives. Organisation जिस उद्देश्य से बनी है तो ऑब्जेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन का मेन ऑब्जेक्टिव है, which are needed to achieve economic goals. अब आप कहोगे ये वर्ड का मतलब क्या हुआ, इकोनॉमिक गोल्स कौन से होते हैं? हमने गोल्स तो पढ़ लिया, एक टारगेट होता है, लेकिन इकोनॉमिक गोल्स कौन से होते हैं? बेसिकली इकोनॉमिक गोल्स का मतलब है, वर्ड इकोनॉमिक का मतलब है which is related to money. हमने आपसे बोला कोई भी आप बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो वो किस मोटिव से करते हैं, वो आप प्रॉफिट मोटिव के लिए बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो पहला उद्देश्य किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, भाई हमें जो है पैसा कमाना है। अब यहां पर ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में समझना यह है, पहले ही दिन से मैं पैसा नहीं कमाने लगता, पहले दिन मुझे सेटअप करना पड़ता है। हो सकता है एक महीना, दो महीना, एक साल, दो साल भी लग सकता है आदमी को एस्टेब्लिश होने में। तो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव को हमने तीन भागों में बांट दिया, सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ। अब यहां पर एक एक एग्जाम्पल भी लेंगे और ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव को इन डिटेल पढ़ेंगे। तो सबसे पहला ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव होता है पैसे से रिलेटेड, वो होता है सर्वाइवल। सर्वाइवल स्टेज एक ऐसी स्टेज होती है जैसे कि आप देखते हैं, भाई मैंने कोई एक शॉप खोली, अब मैं क्या कहता हूँ यार इतना तो पैसा आ जाए कि लड़कों का खर्चा निकल जाए, दुकान का किराया निकल जाए, अभी कमाना कुछ नहीं है, बस खाली मेरी जो कॉस्ट है वो निकल जाए, मेरी लागत निकल जाए, अभी प्रॉफिट ना हो। तो बेसिकली ये वो स्टेज होती है जब आप दुआ करते हैं आपका जो रेवेन्यू है, जो आपकी कमाई है वो इतनी हो जाए कि आपका खर्चा पानी निकल जाए, सिर्फ खर्चा निकल जाए, प्रॉफिट के बाद में सोचते हैं। देखिए इसमें क्या होता है, cost equals to revenue. Cost का मतलब लागत और रेवेन्यू का मतलब जितना आपने पैसा रिसीव किया। तो लागत के बराबर आपका पैसा आ जाता है, इसके अंदर कोई प्रॉफिट नहीं होता। तो ये तराजू भी है जिसमें कॉस्ट और रेवेन्यू दोनों एक, एक ही बराबर के हैं, ना ज्यादा ना कम। तो ये है हमारा सर्वाइवल स्टेज। सर्वाइवल स्टेज में क्या होता है, केवल और केवल आप अपनी कॉस्ट कवर कर पाते हैं, ठीक है जी। फिर अब जब आपके दो तीन महीने हो जाते हैं, अब ऐसा तो है नहीं कि मैं खाली सर्वाइवल पे ही पड़ा रहूंगा, तो मुझे, मैंने अपने कमाने के लिए तो बिजनेस खोला है, अगर उस बिजनेस से फायदा नहीं तो फिर मुझे कोई फायदा नहीं। फिर आता है, अब हम सोचते हैं यार चलो अब इतना तो हम अपनी कॉस्ट तो कवर कर रहे हैं, अब थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी हो जाए। प्रॉफिट क्या होता है? प्रॉफिट आपको तब होगा जब आपकी कॉस्ट थोड़ी कम हो जाएगी और रेवेन्यू आपका ऊपर हो जाएगा, ठीक। कॉस्ट कम, फॉर एग्जाम्पल आपने सौ रुपए की चीज बनाई, सर्वाइवल स्टेज में सौ ही रुपए की बिक रही है। अब प्रॉफिट स्टेज में क्या होगा, आपने सौ रुपए की चीज बनाई, एक सौ दस, एक सौ बीस, थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी आ गया। तो ये होती है मेरी प्रॉफिट स्टेज। प्रॉफिट जो है एक रिवॉर्ड है। प्रॉफिट क्या है? एक रिवॉर्ड है। किस चीज का? आपने जो रिस्क लिया है, ज्यादा रिस्क ज्यादा प्रॉफिट, ठीक है। रिस्क है तो इश्क है। चलिए जी, तो यहां पर हम क्या होता है, रेवेन्यू ज्यादा हो जाता है और कॉस्ट थोड़ी कम हो जाती है। देखिए रेवेन्यू का पलड़ा भारी हो गया, ठीक। अब आपने सर्वाइवल स्टेज से भी निकल गए, प्रॉफिट स्टेज में पहुंच गए। अब आपने दो तीन साल प्रॉफिट स्टेज में काटे, अब आप क्या सोचते हैं, ग्रो करने की। यार एक दुकान से या तो इसको ही बड़ा कर लेते हैं, इसमें काम धंधा कुछ बढ़ाते हैं, या फिर एक ब्रांच और खोल देते हैं। This is called growth stage. Growth stage में क्या होता है, आप या तो उसी की ब्रांचेस, या आप चाहेंगे कि भाई मेरा मार्केट शेयर बढ़ जाए, मेरे से लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े, मेरा कस्टमर बेस बढ़े। अब मैंने प्रॉफिट तो कमा रहा हूँ, लेकिन अब मुझे अपने आप को ग्रो करना है। अपनी या तो ब्रांचेस खोलेंगे, मार्केट एक्सपेंड करेंगे, अपना मार्केट शेयर बढ़ाएंगे, इसको बोलते हैं ग्रोथ। तो पहला इन, जो आपका ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव है, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव पैसे से रिलेटेड, उसके अंदर तीन स्टेजेस हैं। सबसे पहली सर्वाइवल, उसके बाद प्रॉफिट, उसके बाद ग्रोथ। ये वाली निकल गई। अब अपने ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव पूरा हो गया। अब सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन अपने लिए काम करवाएगा अपने बंदों से, तो वो सही नहीं है। फिर आता है हमारा सोशल ऑब्जेक्टिव। अब आप कहोगे भैया ये सोशल ऑब्जेक्टिव क्या चीज है? देखिए जी, ये जो वर्ड है ना सोशल, सोशल जो वर्ड है ये आया है यहां से, सोसाइटी से।
अब आप ये भी पूछेंगे सर सोसाइटी का हम क्या करें? भैया इसका बहुत बड़ा रोल है सोसाइटी का। देखिए, we are taking the resources from the society, so it's our duty to return back something to our society. अब आप कहोगे वो कैसे? कुछ नहीं करना है, आपने जो रिसोर्सेज लिए हैं वो सोसाइटी से तो लिए हैं, तो अब कम से कम मैं अगर सोसाइटी के लिए कुछ नहीं कर पा रहा हूँ एज ए इंडिविजुअल, मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ, तो मैं उसको खराब तो ना करूँ। मैं अगर कोई मुझे बुरी चीज़ दिख रही है तो मैं उसको उठा करके अलग तो कर दूं, ये तो मैं सोसाइटी के लिए कर सकता हूँ। लेकिन अब मेरी ऑर्गेनाइजेशन है तो अब मेरा रोल और बढ़ जाता है क्योंकि मैं रिसोर्सेज और ज़्यादा ले रहा हूँ सोसाइटी से। तो अब मुझे क्या करना है? अब मुझे ये करना है जो मैं चीज़ बना रहा हूँ वो सोसाइटी के लिए, एनवायरनमेंट के लिए अच्छी हो, इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स हो, जो मेरे, मेरी जो फैक्ट्री है, मेरी जो ऑर्गेनाइजेशन है, उससे किसी को नुकसान ना हो, उससे ज़्यादा पॉल्यूशन ना हो। मैं लॉ अबाइडिंग सिटीजन हूँ, जिसको गवर्नमेंट ने मना किया है, जिस पे पाबंदी लगाई है, प्रोहिबिट किया है, उस चीज़ को ना बनाऊं। ये होता है मेरा सोसाइटल ऑब्जेक्टिव। आपने सुना होगा कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस सोसाइटी के लिए काम करते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आता है टाटा का, जिसमें टाटा कैंसर हॉस्पिटल्स वगैरह होते हैं, टाटा के स्कूल्स हैं, अजीम प्रेमजी फाउंडेशन, विप्रो के अंदर जो है वो भी बहुत ज़्यादा काम करते रहते हैं। तो वो सोसाइटी को बेटरमेंट के लिए काम करते हैं। और ये एक हमारा एक ड्यूटी है कि हम जो रिसोर्सेज हैं वो कहाँ से ले रहे हैं, वो सोसाइटी से ले रहे हैं, तो कुछ ना कुछ हम अपनी सोसाइटी को वापस भी करें। अब इस जो नेचर है हमारा, इसको से हम सब चीज़ उखाड़ लेते हैं, अब इसको हील भी तो करना है। हील कैसे करना है? बहुत सारे लोग प्लांट्स लगवाते हैं, बहुत सारे लोग हॉस्पिटल्स खुलवाते हैं, बहुत सारे लोग गरीबों में मुफ्त राशन बांटते हैं, ठीक। तो ये होता है हमारा सोसाइटल ऑब्जेक्टिव। ये कुछ ग्लिम्स हैं जिसके अंदर बताया गया है कि भाई कौन-कौन लोग कैसे कैसे, अ, सोसाइटल ऑब्जेक्टिव, जो सोशल ऑब्जेक्टिव है वो पूरे कर रहे हैं। इन्फोसिस, इन्फोसिस ने करियर गाइडेंस सेशन शुरू किया for girls and empowering sessions for differently able women. Women के एम्पावरमेंट के लिए और डिफरेंटली एबल वुमेन के लिए उन्होंने एक कौन सा सेशन शुरू किया, करियर गाइडेंस सेशन, उनकी बेटर पेरेंटिंग के लिए। फिर दूसरा है Maruti Suzuki India Limited has taken steps in educating people about road safety. Maruti गाड़ी बनाती है तो उसने एक बताया कि भाई रोड पे चलते हुए कौन-कौन से सेफ्टी मेजर्स लेने हैं। ये कुछ ऐसे ही हैं, तो आप इसको पढ़ करके देख सकते हैं, बस सिर्फ पढ़ लें काफ़ी है, कोई ऐसा वो पूछता नहीं है कि कैसा है, बस एक केस स्टडी दे देगा कि अगर उसने सोसाइटी के लिए काम किया है तो आंसर क्या हो जाएगा, सोशल ऑब्जेक्टिव।
फिर आता है हमारा पर्सनल और इंडिविजुअल। अब देखिए यहाँ पे P R S O N N E L है, पर्सनल या इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव। अब मैं जिस ऑर्गेनाइजेशन में जा रहा हूँ तो मैं उस ऑर्गेनाइजेशन का काम क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मुझे चाहिए पैसा। अगर मुझे वही चीज़ अच्छी से नहीं मिलेगी तो फिर जो मेरा दिल है ना वो टूट जाएगा, यार मैं इसके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, ये मुझे पैसा नहीं दे रहा। ठीक, तो कुछ भी हम काम करते हैं तो हमारा एक मन में यही होता है कि यार तीस दिन बाद एक सैलरी मिलेगी। चलिए वो सैलरी भी आपको मिल जाती है, अच्छी सैलरी मिलती है। फिर आप कहते हैं यार अब जो है मुझे जब रिटायर हूँ तो मुझे कुछ बेनिफिट्स मिलने चाहिए, तो आप उसके लिए भी काम करते हैं, ज़्यादा मेहनत करते हैं। ज़्यादा मेहनत करेंगे तो कंपनी ज़्यादा कमाएगी और आपको भी उसका पार्ट देगी। तो इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव जो होता है तो उसके अंदर क्या होता है, एम्प्लॉयज़ किस लिए काम करते हैं, अपनी good and healthy working condition, जहाँ मैं काम कर रहा हूँ भाई रोशनी अच्छी हो वहाँ पर, पानी अच्छा हो, मतलब पानी वाटर कूलर हो, वॉशरूम्स अच्छे हो, मैं इसीलिए तो काम करता हूँ। अब मैं गया इधर उधर गंदगी, मेरे लिए बैठने की जगह नहीं, तो यहाँ पर जो है अगर मेरे ये ऑब्जेक्टिव्स पूरे नहीं होते हैं, सैलरी मुझे टाइम पे नहीं मिल रही है, वर्किंग, अ, कंडीशन मेरी ख़राब है, मेरे रिटायरमेंट बेनिफिट्स अच्छे नहीं है, पर्क्स नहीं है, बोनस नहीं है, तो फिर मैं दिल लगा के काम नहीं करूँगा। तो जिस ऑर्गेनाइजेशन के लिए मैं सोच रहा हूँ उस ऑर्गेनाइजेशन को मेरे लिए भी सोचना है। तो इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव में हम अपने लिए बात करते हैं थोड़ी, ऑर्गेनाइजेशन के बाद सोसाइटी, सोसाइटी के बाद फिर हम अपने लिए थोड़ा काम करेंगे। यहाँ पे एक नोट दिया हुआ है, if individual objectives are not fulfil then employee lose in interest in work which cause loss to its organisation. अगर मेरे लिए अच्छी सैलरी नहीं है, सैलरी टाइम पे नहीं मिल रही, तो फिर मैं भी डल हो जाऊंगा, मैं भी अपना काम जो है टाइम से पूरा नहीं करूंगा, जो कि अल्टीमेटली लॉस किसका है, ऑर्गेनाइजेशन का लॉस है, और ऑर्गेनाइजेशन का लॉस फिर लौट फिर के हमारे ऊपर ही पड़ेगा। तो हम दोनों ना, ऑर्गेनाइजेशन, इंडिविजुअल और इन बीच सोसाइटी, ये सब इंटर रिलेटेड है। कहीं पे भी कुछ इफेक्ट पड़ता है तो तीनों में कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं नुकसान होता है। ठीक है जी, तो तीन ऑब्जेक्टिव कौन-कौन से हो गए, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, सोशल ऑब्जेक्टिव और इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, हम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करते हैं, उसके अंदर भी तीन स्टेजेस थी, सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ। फिर आते हैं हम अपने सोशल ऑब्जेक्टिव पे, जो कि हमें सोसाइटी के बारे में सोचना है। फिर आते हैं हम इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव में, जिसमें हम अपने लिए काम करते हैं। अब आते हैं इसकी केस स्टडी पे। अब business needs to add its prospects in the long run. एक बिजनेस ने सोचा कि वो एक लंबे समय तक काम करेगा। लंबे समय तक कब काम करेगा? जब वो सर्वाइवल से भी निकल जाएगा, जब प्रॉफिट से भी निकल जाएगा। अब वो कौन सी स्टेज में आएगा? ग्रोथ में। तो which organisational objective is highlighted in the statement? कौन सा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव है इसके अंदर? इसके अंदर है और अच्छा, इसने यहाँ पे ये भी बता दिया कि ये ऑर्गेनाइजेशनल की ऑब्जेक्टिव का कौन सा वाला पार्ट है, सर्वाइवल भी नहीं है, प्रॉफिट भी नहीं है, ये कौन सा पार्ट है, ग्रोथ। क्योंकि इसने यहाँ पर एक चीज बोल दी लॉन्ग रन। लॉन्ग रन तभी चलेगा जब आपने अपनी दोनों स्टेजेस पूरी कर ली हो, सर्वाइवल भी और प्रॉफिट भी। ग्रोथ आपकी लॉन्ग रन में होती है। चलिए जी नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट कहता है थ्रू ई चौपाल, थ्रू ई चौपाल ITC aims to change the quality of life and the entire outlook of Indian farmers. ITC एक कंपनी है जिसने एक स्कीम शुरू की, ई चौपाल। चौपाल गांवों में होता है ना, जहां पे लोग बैठते बैठते हैं, ई चौपाल। ई चौपाल मतलब यहाँ पे ई जिस जहां जिस वर्ड के आगे लग जाता है उसका मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक। उसने एक ई चौपाल शुरू किया जो किस पे एम करता है, change the quality of life and entire outlook of Indian farmers. के भाई इंडियन फार्मर्स को थोड़ा चेंज करना है, कैसे? उनको टेक्नोलॉजी से अपडेट कराना है, टेक्नोलॉजी से अपग्रेड कराना है, टूल से अपग्रेड कराना है, और कैसे कैसे खेतीबाड़ी अच्छे तरीके से हो सकती है और आप अपना सामान कैसे कैसे बेच सकते हैं, इसके अंदर ये सब कहानी हुई होगी। बस हमने यहाँ पर ये देख लिया उसने किस लिए काम किया है कि वो चाहता है कि जो इंडियन फार्मर्स हैं वो चेंज हो, इंडियन फार्मर्स चेंज हो। तो यहाँ पर कौन सा ऑब्जेक्टिव हाईलाइट किया गया है आईटीसी का? भाई आईटीसी का कोई फार्मर का तो काम, फार्मिंग का तो काम है नहीं, लेकिन वो चाहता क्या है कि इंडियन फार्मर्स मॉडर्नाइज हो जाए, इंडियन फार्मर्स अच्छे हो जाए। तो ये कौन सा ऑब्जेक्टिव है? वो अपने लिए नहीं सोच रहा, वो सोसाइटी के लिए सोच रहा है। तो ये कौन सा ऑब्जेक्टिव हो गया? ये हो गया हमारा सोशल ऑब्जेक्टिव। ठीक है जी, ये हो गया हमारा सोशल ऑब्जेक्टिव। फिर आता है हमारा एक और case study. Employees of Sabu limited are working very hard. Employees जो हैं वहां के वो बड़े हार्ड वर्किंग है, बहुत मेहनत से काम कर रहे हैं। किस लिए? To get the perks and more bonus, क्योंकि उनको ज्यादा से ज्यादा पर्क्स मिले, ज्यादा से ज्यादा बोनस मिले। पर्क्स भी एक बोनस के टाइप का बेनिफिट होता है, आपको थोड़ी सी सैलरी इंक्रीज करके मिल गई, तो ये होता है पर्क्स एंड बोनस, ये सब बेनिफिट्स। तो वो काम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनको ज्यादा से ज्यादा पर्क्स और बोनस मिले। अब यहाँ पर कौन सा ऑब्जेक्टिव हाईलाइट किया गया है? Which objective of management is highlighted here. अब वो लोग किस लिए काम कर रहे हैं? अपनी सैलरी और अपना बोनस, अपने पर्क्स बढ़ाने के लिए। ठीक, तो यहाँ पर कौन सा ऑब्जेक्टिव आ गया? यहाँ पर आ गया इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव। कौन सा ऑब्जेक्टिव? इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव। ठीक है जी, तो तीन, तीन ऑब्जेक्टिव से हमने तीन केस स्टडी कर ली और डिटेल case study in the end of the chapter. पहले हम अपने टॉपिक्स कवर कर रहे हैं। अब आपके अच्छे खासे टॉपिक कवर हो चुके हैं, मीनिंग भी हो गया, करेक्टरिस्टिक भी हो गया, ऑब्जेक्टिव भी हो गया। अब बस आपका थोड़ा एक दो टॉपिक्स और रहते हैं, उसके बाद ये चैप्टर खत्म। फिर हम करेंगे इसकी बहुत ढेर सारी case studies, MCQs, true false, fill-ups. ठीक है जी, तो यहाँ तक टॉपिक हुआ ये पूरा, यहाँ तक आप प्रैक्टिस करें। अब फिर हम चलेंगे आगे।